आप देख रहे हैं JX News 36 गड़ नामी कमपनी में HR मेनेजर ने लगाई फासी यूती ने तीन दिन पहले ही दिया था रिजाएन ओफिस में टिंसन की बात कर रही थी यूती नामी कमपनी में HR के पत पर काम करने वाली यूती ने फासी लगा कर सुसाइट कर लिया इंदोर में लस्तूरिया थानचेतर के नरीमन पॉइंट में रहने वाली सालू निगम नाम की यूती ने फासी लगा कर आत्महत्यकली सतना की रहने वाली थी और इंदोर में नामी कमपनी देव विग्रो में HR के पत पर काम करती थी तीन दिन पहले ही उसने कमपणी से रिजाइन किया था मौके से एक सुसाइट नोड भी मिला है जिसमें उसने अपनी मर्जी से आत्महत्य की बात और तमाम बातों का जिक्रिक किया है जिसके बाद पुलिस जांच परताल में जुटी है HR मेनेजर सालू निगम मुलताह सतना की रहने वाली थी जो अपनी बहान के साथ राकर पिछले तीन सालों से एक निजी कमपणी में काम कर दी थी जब साम को छोटी बहन घर आई तो सालू खासी के फंदे पे लड़की वी थी ततकाल इसकी सुचना पुलिस को दे दी गई है पुलिस ने सहो को पोश्ट माडम के लिए एमवास अस्पिताल भिजवाया तीन दिन पहले है मृतिका सालू निगम ने अपनी कमपणी से स्थीपा दिया था ओफिस में टेंसन की बात कर रही थी वहीं परिजनों ने कमपणी के स्थाप पर आरोप लगाया है कि सालू को किसी बात की ओफिस में टेंसन थी वहीं पुलिस को मितिका के फ्लेट में एक सुसाइड नोट भी मिला है हिलालपुरे मामले में लस्तूरिया पुलीस, परिजनों के बयान और कमपनी के स्टाप के बयानों के अधार पर मामले की जाज कर रही है मितीका के मामा राकेश दिगम ने बताया कि हमें सुचना मिली की भांजी ने फासी लगा ली है दो दिन पहले बात हुई थी, बता रही थी कि कमपनी में कोई तनाव है, सुसाइड नोट भी मिला है, लेकिन हमारे पढ़ने में नहीं आया वही कमपनी में काम करने वाले उनके साथ ही मानपाल सिंग ने बताया कि कमपनी में कोई तनाव नहीं था राजी खुजी नौकरी छोड़कर चली गई थी पुछने पर कोई वज़ा नहीं बताई कि क्या हुआ इस बारे में कुछ जानकारी नहीं है जाच अधिकारी अस्तरप अली अंसारी ने बताये कि तीस स्वर से यूजी ने फासी लगाई है हमने मरगर रिपोर्ट की है सुसाइड नोट मिला है हम जाच कर रहे है